बहुत सारे teaching videos में आपने देखा होगा, जब teachers कुछ पढ़ाते हैं, पीछे उनका whiteboard visible होता है, जिस पर वो कुछ लिखकर बता रहे हैं, और सामने जो उनका face है, वो भी visible होता है Do you want to learn how to create such videos? Hello everyone, this is Nidhi, और आज के इस video में हम सीखेंगे, कैसे आप इस तरीके के videos बना सकते हैं, with the help of simple whiteboards, क्या-क्या settings होगी, क्या setup होगा, everything will be discussed in detail in this video So before we move ahead, if you find this video useful, don't forget to hit the like button and subscribe to the channel if you are new here, let's get started इस तरीके के video को record करने के लिए हमको कुछ चीजों की जरुवत पड़ेगी, जिसमें सबसे पहले आती है आपकी green screen इसके बाद आपको lighting का ध्यान रखना है, तो एक light चाहिए, जो आपके face पर focus करें, आप ring light यूज़ कर सकते हैं और दूसरा आप चाहें, तो tube lights यूज़ कर सकते हैं, जो आपकी green screen को evenly light अप करें तीसरी चीज है हमारा mic, आप यहाँ पर चाहें, तो color mic यूज़ कर सकते हैं fourth thing that you need is a camera, अगर आपके पास अच्छी quality का webcam है, तो उसे आप use कर सकते हैं या फिर आप अपने mobile के camera को भी use कर सकते हैं, बस ध्यान इतना रखना है, जो उसका camera quality है, वो अच्छा होना चाहिए, this is very important अगर mobile को as a camera हम यहाँ पर select कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम use करेंगे Indian या Droidcam application to record a video and use our mobile as a video capture device, और इसे hold करने के लिए आपको चाहिए होगा एक scissor arm या फिर एक tripod next चीज जो हमें चाहिए हैं, वो है pen tablet, जिससे हम क्या करेंगे, screen पर हमें कुछ लिखना है, explain करना है तो वो हम use करेंगे and of course a laptop, और software में सिर्फ दो applications का यहाँ पर requirement है, पहला तो है आपका OBS studio और दूसरी चीज है आपका online whiteboard जिसमें आप चाहें तो OneNote, PowerPoint, MS Word, OpenBoard, कोई भी whiteboard application यहाँ पर use कर सकते हैं चलिए अब देखते हैं इन सारी चीज़ों को use कैसे करना है, सबसे पहले आपको एक online whiteboard application open up करना है Right now we have opened up PowerPoint, अब यहाँ पर पहली चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो आपका slide है या फिर जो आपका whiteboard है, उसका layout proper होना चाहिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, design tab में जाएंगे और फिर slide size वाला option है, इसको select करेंगे हो सकता है जो आपका पुराना version हो, MS Office का उसमें design tab ना हो, वहाँ पर आपको view tab के अंडर मिल सकता है या फिर layout या orientation के अंडर यह वाले options मिल सकते हैं, you can find it there तो अब हम क्या कर रहे है, जो slide size है, हो सकता है यह 4 is to 3 आपका selected हो, तो इसको आपको select करना है 16 is to 9, the reason is, जब आप video यहाँ पर अपना लेकर आएंगे, left side में आपका text होगा और right side में आपका जो video होगा, वो visible होगा, और जो आपके slide का size है, वो यदि छोटा है तो यह चीज़े overlap होगी, इसलिए make sure जो slide size है, वो proper हो इसके बाद आपको open up करना है, OBS studio, पहली चीज़ आपको क्या करना है, go to tools, auto configuration wizard आप select करेंगे यहाँ पर जो first option है वो selected होगा, आपको second option optimize for recording, इसको select करना है और फिर next, यह इसकी settings रहेंगी, इसके बाद हम click कर देंगे next and then apply settings इसके बाद हमको 2-3 options यहाँ पर add करने है, sources के अंडर हम जाएंगे, plus वाले option को select करिए, window capture आपको select करना है और यहाँ पर हम powerpoint select कर लेंगे and click on ok, तो यह हमारा powerpoint window यहाँ पर open up हो गया है, इस screen को आपको थोड़ा adjust करना होगा, जिसे कि सिर्फ जो आपका whiteboard है वो visible हो और जो extra part है, जो additional information है वो सारी यहाँ पर visible ना रहे, तो आप यह कैसे करेंगे, आपको alt की press करना है और फिर यह ज यहाँ पर हमको क्या करना है, जो हमारा mic है, उसको add करना है, तो यहाँ पर हम select करेंगे, audio input capture और फिर drop mic यहाँ पर use कर रहे हैं, वो आप यहाँ से select करेंगे, third thing that we need to do here is, यहाँ पर हमको add करना है webcam, तो video capture device हमको select करना है, यहाँ पर I am going to use the Arian webcam, अब यहाँ पर हमने क्या किय पीछे एक green screen use की है, और इसे किस तरीके से लगाना है, सारा setup मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी I am going to show you the main part of this video, तो अभी इस video को यहाँ प्लेस कर देते हैं, next thing that we have to do is to remove the background, तो आप select करिये video capture device, filters पर आप जाएंगे, अब यहाँ हमें क्या करना है, chroma की use करना है, तो completely remove हो गया है, if you are not satisfied with the video output quality, तो similarity, smoothness और color spill, यह तीनों values को थोड़ा सा change करके देखेंगे to see, जो video output quality है, वो improve हो रही है या नहीं हो रही है, तो यहाँ पर जो similarity के value, इसको थोड़ा सा adjust कर रहें and then click on close, so now you can see, जो हमारा background था, video background था, वो completely remove हो गया है, next thing that you have to do is, अब हमी क्या करना है, lectures को record करना है, तो हम करेंगे, start recording, we are going to select this option, इसको हम कर देंगे minimize OBS window को, और जो हमारा PowerPoint का window है, हम उस पर आ जाएंगे and then we can continue teaching from over here, अब यहाँ पर कुछ भी हमें लिख कर बताना है, we are just going to select the draw tab and then we are going to start writing over here, और आप normally जासे हम slides को change करते हैं, बिलकुल वैसे ही आप य जासे हमारा PowerPoint को चीजों को change करके, बिलकुल वैसे ही आप यहाँ पर चीजों को change करके explain कर सकते हैं, now I am going to go back to the OBS window, now I will show you my recording setup, यहाँ पर जू मेरा video setup है, वो कुछ इस तरीके का है, लैकुल घंटाप मैं मैंने connect किया है, यहाँ पर जो मेरा video setup है, वो कुछ इस तरीके का है, है एक mic और pen tablet और पीछे हमने video capture device के लिए connect किया है mobile को और mobile को हमने place किया है scissor arm के ऊपर और कैसे हिसे हम use कर सकते हैं as a webcam इसके लिए आपको ये वाला video देखना है अब lighting की बात यदी करें तो यहाँ पर क्योंकि ये छोटा room है बहुत जादा lighting की requirement नहीं थी फिर भी मैंने यहाँ पर एक ring light यूज की है जो face पर focus करेगी और जो एक normal tube light है उसके opposite मैंने green screen यहाँ पर place की है कैसे place करना है इसको बिल्कुल straight और stretch करके लगाना है जिसे कि बिल्कुल भी इस पर wrinkles ना है दूसरी चीज जो light है वो भी evenly distribute होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि कहीं पर dark patches हैं कहीं पर light patches हैं नहीं तो जो chroma की effect है वो properly apply नहीं हो पाएगा इस चीज का आप ध्यान रखे तो एक tube light से दी काम ना बने तो आप दो या तीन light भी आप यूज कर सकते हैं कुछ points का आपको ध्यान रखना है सबसे पहली चीज green screen इसे आप use कर रहे हैं तो जो cloth आप use कर रहे हैं उसमें बिल्कुल भी wrinkles नहीं होने चाहिए अच्छा से stretch करके उसको set करें दूसरी चीज है lighting तो आप अपने face के लिए एक separate light यूज करेंगे जो सिर्फ आपकी face पर focus करें और जो पीछे green screen है उसके लिए आपको एक separate light यूज करनी होगी चाहे तो tube light से आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं ध्यान इतना रखे जो light है जो green screen पर light पड़ रही है वो evenly पड़े यह नहीं होना चाहिए कि कहीं पर dark आ रहा है कहीं पर बहुत जादा bright आ रहा है ऐसा हुआ तो जो chroma की effect है वो प्रॉपर यहाँ पर apply हम नहीं कर पाएंगे third thing जो video quality है आप चाहते हैं वो अच्छी हो तो अच्छी quality का camera यहाँ पर use करना है आप यदि webcam यूज कर रहे हैं उसका quality अच्छा नहीं आ रहा है तो video quality में आप कितना भी chroma की effect लगा लें you will not get the satisfactory result तो चाहें तो आप अपना mobile यूज कर सकते हैं वशरते उसका जो camera quality है वो अच्छा हो और जो front camera है उसे use नहीं करना है जो back camera है उसी को use करना है और जो basic setup मैंने आपको बताया है सारा step by step process explained है उसी तरीके से आपको चीजों को follow करना है और चीजों को apply करना है do not skip the video सारे steps को आप properly follow करेंगे one by one नहीं तो कोई ना कोई step यदी आपका miss हो गया then you are going to ask me ये प्रपर नहीं हो रहा वो प्रपर नहीं हो रहा don't do that okay follow the video properly and let me know what are the results that you get in the comment section below well that's all for today thank you so much for watching I will see you in the next video